हम हमारे शरीर के तापमान को नापने के लिए क्लिनिकल थर्मोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह अलग अलग कामों के लिए अलग अलग तरह के थर्मोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि किसी भी विशेष दिन का उच्चतम और न्यूनतम तापमान को दर्ज करने के लिए मैक्सिमम मिनिमम थर्मोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। एक और तरह का थर्मोमीटर होता है, वो है लेबोरेटरी थर्मोमीटर। ये एकदम सटीकता के साथ तापमान को नापने के लिए लेबोरेटरी में इस्तेमाल किया जाता है। क्या आपने इसे देखा है? ये ऐसा दिखता है। इसे ध्यान से देखें। क्या इसमें नापने की यूनिट क्लिनिकल थर्मोमीटर जैसी ही है? जी हाँ, ये वैसी ही है। एक लेबोरेटरी थर्मोमीटर में तापमान सेल्सियस में नापा जाता है। इसके नापने की रेंज कितनी है? क्या आप इसके उच्चतम और न्यूनतम तापमान को नोट कर सकते हैं जो ये नाप सकता है? एक लेबोरेटरी थर्मोमीटर के नापने की रेंज नेगेटिव 10 से एंड 110 डिग्री सेल्सियस तक होती है। अब देखते हैं कि तापमान को नापने के लिए लेबोरेटरी थर्मोमीटर का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। हम इस काम के लिए एक एक्टिविटी करेंगे। एक मग में थोड़ा गर्म पानी लेंगे। थर्मोमीटर को सीधा पकड़ेंगे और बल्ब को पानी में डुबा देंगे। आप देखेंगे कि शुरुआत में मर्क्यूरी थ्रेड में हलचल होती है। जब तक मर्क्यूरी थ्रेड स्थिर नहीं हो जाता है, तब तक इसे देखते रहें और इस स्तर पर तापमान को लिख लें। अब थर्मोमीटर को पानी से बाहर निकालें। आप क्या देखते हैं? हम देखते हैं कि मर्क्यूरी का स्तर गिरने लगता है। तापमान के स्थिर होने पर तापमान को देखकर लिख लें। अब हमारे पास दो रीडिंग्स हैं। पहली जब थर्मोमीटर को पानी के अंदर डाला गया था और दूसरी जब थर्मोमीटर को पानी से बाहर निकाला गया है। असल में पानी का सही तापमान तभी दर्ज किया जा सकता है जब थर्मोमीटर पानी के अंदर रखा जाता है। ये लेबोरेटरी थर्मोमीटर को पढ़ने का सही तरीका है। हालाँकि ऐसा क्लिनिकल थर्मोमीटर को इस्तेमाल करते समय नहीं होता है। जब क्लिनिकल थर्मोमीटर को मुँह से बाहर निकाला जाता है तो थर्मोमीटर वही तापमान दिखाता है जो मुँह के अंदर होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि प्रैक्टिशनर को विश्लेषण करने के लिए इसे सटीक पढ़ने की जरूरत होती है। जरा रुकिए। मुँह से बाहर निकालने पर एक क्लिनिकल थर्मोमीटर में मर्क्यूरी चढ़ता या गिरता क्यों नहीं है? क्योंकि क्लिनिकल थर्मोमीटर में बल्ब के पास एक किंक होता है। ये किंक क्या करता है? ये मर्क्यूरी के स्तर को अपने आप गिरने से रोकता है।
जी हाँ, एक बार जब ये थर्मोमीटर मुंह से बाहर निकाला जाता है तो किंक एक प्रतिबंध की तरह काम करता है। ये रीडिंग को पढ़ने से पहले मर्क्यूरी को रिजर्वॉयर में वापस जाने से रोकता है और इसलिए हम क्लिनिकल थर्मोमीटर को मुंह से बाहर निकालने के बाद शरीर का सही तापमान पढ़ पाते हैं। लेकिन जरा रुकिए, हम इसे रीसेट कैसे करते हैं? जी हाँ, थर्मोमीटर को फिर से इस्तेमाल और रीसेट करने के लिए उसे हिलाया जाता है। मुझे यकीन है कि अब आप समझ सकते हैं कि हीट को नापने के लिए क्यों अलग-अलग तरह के थर्मोमीटर्स की जरूरत होती है उनके यूज के हिसाब से।